Hello everyone, welcome back to this channel. आज के इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं class 3 में बच्चों को संज्ञा का टॉपिक हिंदी के व्याकरण में कैसे सिखाया जाता है, किस तरह से अलग-अलग वर्कशीट के साथ आप बच्चों की इस टॉपिक से रिलेटेड प्रैक्टिस करा सकते हैं। सो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें। चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। संज्ञा का जो चैप्टर है ये बच्चों को हिंदी के व्याकरण में class 2 में भी पढ़ाया जाता है। बच्चों को सेम चीज को दोबारा से class 3 में भी रिपीट कराया जाता है। तो संज्ञा समझाने से पहले बच्चों को बताएं कि संज्ञा क्या होता है। जैसे किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी, भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। बच्चों को बोले हम संज्ञा किसे कहते हैं, किसी भी नाम को ही हम संज्ञा कहते हैं। अब नाम में किसके नाम को, जैसे व्यक्ति का नाम हो गया, वस्तु, स्थान, प्राणी, भाव आदि के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। जिसे समझाने के लिए ना आप बच्चों को इस तरह से एग्जाम्पल दें। जैसे हमने पढ़ा था कि संज्ञा हम किसी भी नाम को कहते हैं। नाम यानी कि व्यक्ति के नाम हो सकते हैं, जैसे कि शिवम, राधा, सुरेश। तो ये सारे जो है ना ये व्यक्तियों के नाम हो गए, तो ये सारे जो नाम है ये संज्ञा हो गए। उसी तरह से वस्तुओं के नाम में जैसे कि मेज, किताब, कॉपी, कलम, ये सारे भी वस्तु के नाम है, तो ये सारे भी संज्ञा हो गए। उसी तरह से स्थानों के नाम, तो स्थान में जैसे कि स्कूल एक स्थान का नाम हो गया, हैदराबाद, आगरा, अस्पताल, तो ये सारे क्या हो गए, स्थान के नाम हो गए, तो ये भी संज्ञा हो गए। उसी तरह से पशुओं के नाम भी संज्ञा कहलाते हैं। पशुओं के नाम जैसे कि गाय, बैल, शेर, चीता, इस तरह से ये सारे जो भी पशुओं के नाम होंगे वो भी संज्ञा हो गए। उसी तरह से पक्षियों के नाम, पक्षियों के नाम जैसे कि कोयल, मोर, बुलबुल, इसी तरह से जितने भी पक्षियों के नाम होते हैं वो भी संज्ञा कहलाते हैं। भावों के नाम, भाव यानी कि इमोशन जिसे हम कहते हैं, जैसे कि खुशी, ईर्ष्या, उदासी, ये सारे भी संज्ञा ही होते हैं। उसी तरह से देखिए खानों के नाम, जो खाने वाली चीजें होती है ना, जैसे दाल, चावल, नमक, रोटी, ये सारे भी खानों के नाम ही हैं और इसीलिए ये भी संज्ञा कहलाएंगे। उसी तरह से फल और सब्जियों के नाम भी संज्ञा होते हैं, जैसे कि सेब, मटर, आलू, नाशपाती, ये भी संज्ञा है। और उसी तरह से नदियों के नाम जैसे गंगा, यमुना, कावेरी। तो इस तरह से ना बच्चों को आपको ये बताना है कि किसी भी चीजों के नाम यानी कि कोई भी ऐसा नाम है ना उसे ही हम संज्ञा कहते हैं, जिसमें बच्चों को आप इस तरह से एग्जाम्पल्स के थ्रू समझाएंगे तो बच्चे जल्दी समझते हैं और आसानी से आप उन्हें वर्कशीट स्टार्ट कर सकते हैं। यह समझाने के बाद कुछ इस तरह की वर्कशीट से आप बच्चों की प्रैक्टिस जरूर कराएं। जैसे देखिए यहाँ पे पहला वर्कशीट है, संज्ञा शब्द पर गोला करें। तो अब यहाँ पे जो वाक्य दिए गए हैं ना, इसमें बच्चों को जो संज्ञा वाले शब्द हैं उसे ढूंढ के गोला करना है। जैसे देखिए पहला वाक्य है मोहन का घर सुंदर है। तो इस पूरे वाक्य में ना हमें नाम वाली चीजें ढूंढनी है। जैसे देखिए मोहन क्या है, व्यक्ति का नाम हो गया, इसीलिए ये क्या हो गया, संज्ञा शब्द हो गया, तो हम इसे गोला करेंगे। नेक्स्ट देखिए हम ताजमहल देखने गए थे। तो यहाँ पे ना ताजमहल क्या है, एक इमारत का नाम है, तो इसीलिए इमारत का नाम है तो क्या हो गया, ये संज्ञा हो गया, ताजमहल संज्ञा होगा, गोला कर देंगे।
नेक्स्ट देखिए, यमुना नदी हमारे गांव से गुजरती है। क्या गुजरती है? यमुना नदी, यानी कि यमुना जो है वो नदी का नाम है, तो यमुना नदी क्या है? संज्ञा हो गया, इसे गोला कर देंगे। नेक्स्ट देखिए, मेरे पापा विद्यालय में जाते हैं। तो यहाँ पे पापा कहाँ जाते हैं? विद्यालय में जाते हैं, यानी कि विद्यालय क्या है? स्थान का नाम हो गया, तो हम क्या करेंगे? गोला कर देंगे। उसी तरह से नेक्स्ट देखिए, मोहन के पास तीन पेंसिलें हैं। तो यहाँ पे मोहन तो संज्ञा है क्योंकि ये एक व्यक्ति का नाम हो गया, और मोहन के पास क्या है? तीन पेंसिलें हैं, तो पेंसिलें क्या हो गया? वस्तु का नाम हो गया है ना, तो ये भी हमारा संज्ञा हो गया। तो इस तरह से ना बच्चों को आप समझाएं सबसे पहले कि संज्ञा कैसे पहचाना जाता है, जिसके लिए आप इस तरह की वर्कशीट बच्चों को देके प्रैक्टिस करा सकते हैं। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट वर्कशीट है, नामों को रेखा खींचकर मिलाएं। तो यहाँ पे ना हमने संज्ञा में पढ़ा था कि संज्ञा हम किसे कहते हैं, तो उसके लिए जो सही नाम है ना बच्चों को अदर साइड में ढूंढना है और मैच करना है। जैसे देखिए भाव, तो भाव का यहाँ पे हमें नाम ढूंढना है। तो जैसे भाव में क्या हो सकता है? बचपन। बचपन क्या है? एक भाव है, इसीलिए भाव को हम बचपन के साथ मिला देंगे। उसी तरह से देखिए वस्तु, अब वस्तु का नाम हमें यहाँ ढूंढना है, जैसे कि मेज, मेज क्या है? वस्तु का नाम है, तो इसके साथ मिलाएंगे। नेक्स्ट देखिए पक्षी, पक्षी का नाम हमें यहाँ ढूंढना है, जैसे कि यहाँ दिख रहा है मोर, तो मोर के साथ मिला देंगे। नदी, नदी का नाम क्या हो सकता है यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि गंगा, तो गंगा नदी का नाम हो गया। स्थान, स्थान का नाम क्या हो सकता है? जैसे पटना, पटना स्थान का नाम है। उसी तरह से फल, फल का नाम यहाँ दिया है अमरूद, तो हम इसके साथ मिला देंगे। उसी से व्यक्ति, व्यक्ति का नाम जैसे कि विपुल व्यक्ति का नाम है, तो इसके साथ मिला देंगे। और उसी तरह से जानवर, जानवर जैसे कि बैल, बैल क्या हो गया? जानवर का नाम हो गया, तो मिला देंगे। तो इस तरह से ना बच्चों को आप जरूर बताएं कि किसी भी नाम को ही हम संज्ञा कहते हैं, जिसको समझाने के लिए ना आप ऐसे बच्चों की वर्कशीट बना के प्रैक्टिस करा सकते हैं। Now here is the next worksheet, संज्ञा शब्द से रिक्त स्थान भरे। तो यहाँ पे ना बच्चों को कुछ संज्ञा के शब्द दिए गए, इनकी मदद से ना दिए गए इस रिक्त स्थान को बच्चों को भरना है और कंप्लीट करना है। जैसे देखिए यहाँ पे पहला वाक्य है ताजमहल डैश में है, तो ताजमहल कहाँ पे है? तो हमें स्थान का नाम यहाँ पे लिखना है। तो ताजमहल आगरा में है, तो हम आगरा को यहाँ पे कट कर देंगे और यहाँ लिखेंगे आगरा में है, इस तरह से। नेक्स्ट देखिए राधा डैश पढ़ती है, तो राधा क्या पढ़ती है? राधा पुस्तक। पुस्तक क्या है? वस्तु का नाम हो गया, इसीलिए संज्ञा हो गया ना। सो राधा पुस्तक पढ़ती है। उसी तरह से नेक्स्ट देखिए सोहन के पिता का नाम डैश है, तो सोहन के पिता का नाम क्या है? यहाँ पे हमें नाम ढूंढना है, तो जैसे दशरथ, दशरथ नाम हो सकता है, तो हम यहाँ लिखेंगे दशरथ, इस तरह से। उसी तरह से देखिए नेक्स्ट है जंगल में डैश दहाड़ता है, तो जंगल में कौन दहाड़ेगा? यहाँ पे दिया है शेर, तो हम यहाँ पे कट कर देंगे और यहाँ लिख देंगे जंगल में शेर दहाड़ता है। उसी तरह से नेक्स्ट देखिए डैश बहुत खूबसूरत फूल है, तो क्या खूबसूरत फूल है? गुलाब। गुलाब क्या है? फूल का नाम है ना, इसीलिए हम यहाँ लिखेंगे गुलाब बहुत खूबसूरत फूल है। नेक्स्ट देखिए मुझे डैश खाना बहुत पसंद है, तो मुझे समोसा, मुझे समोसा खाना बहुत पसंद है, इस तरह से। तो इस तरह से भी आप बच्चों को ना संज्ञा की प्रैक्टिस के लिए इस तरह से रिक्त स्थान देते हुए बच्चों की प्रैक्टिस करा सकते हैं। Here is the next worksheet. नीचे दिए गए वाक्यों में से संज्ञा छांट कर लिखें। तो यहाँ पे बच्चों को कुछ वाक्य लिख के दिए गए हैं, इसमें से बच्चों को संज्ञा को छांट कर दिए गए जगह पे लिखना है। जैसे देखिए पहला वाक्य है खेत के पास नदी है। तो इस पूरे वाक्य में संज्ञा शब्द कौन सा है? खेत। खेत एक स्थान का नाम हो गया, इसीलिए खेत हमारा संज्ञा शब्द हो गया। नेक्स्ट देखिए रोहन रोजाना होटल में जाता है। तो यहाँ पे इस वाक्य में संज्ञा शब्द क्या हो गया? रोहन, क्योंकि ये व्यक्ति का नाम है और होटल क्योंकि ये स्थान का नाम है। तो हम दोनों ही नाम यहाँ लिख देंगे, रोहन और कॉमा देके होटल लिख देंगे यहाँ पे इस तरह से। इस तरह से आप बच्चों को समझाएं। उसी से नेक्स्ट देखिए बंदर ऊंची छलांग लगाता है। तो इस पूरे वाक्य में संज्ञा शब्द क्या हो गया? बंदर। बंदर क्योंकि ये एक जानवर का नाम है और किसी भी जानवर के नाम को भी हम संज्ञा कहते हैं, ये हमने पढ़ा था, तो हम यहाँ लिखेंगे बंदर। नेक्स्ट देखिए मैं बहुत उदास हूँ। तो इस पूरे वाक्य में हमारा संज्ञा क्या है? उदास। उदास इसलिए क्योंकि ये एक भाव का नाम है, तो हम यहाँ लिख देंगे उदास इस तरह से। नेक्स्ट देखिए लाल किला दिल्ली में है। तो यहाँ पे संज्ञा क्या है इस वाक्य में? लाल किला। लाल किला क्योंकि ये एक इमारत का नाम हो गया और दिल्ली क्योंकि ये एक स्थान का नाम हो गया, यानी कि लाल किला और दिल्ली दोनों ही संज्ञा हो गया, तो उसे हम यहाँ लिखेंगे। तो कुछ इस तरह से बच्चों को आप कुछ वाक्य देते हुए उसमें से संज्ञा को छांट कर लिखने के लिए दे सकते हैं। इस तरह से भी आप बच्चों की बहुत ही आसानी से संज्ञा से रिलेटेड प्रैक्टिस करा सकते हैं। Here is the next worksheet. संज्ञा शब्दों को छांट कर सही जगह पर लिखें। तो अब यहाँ पे ना कई सारे बच्चों को संज्ञा के शब्द दिए गए हैं जिससे बच्चों को छांट करना उनके सही जगह पे लिखना है, यानी कि कौन सा जो संज्ञा का नाम है वो कौन से जगह पे जाएगा, इसे बच्चों को समझना है। जैसे देखिए पहला यहाँ पे शब्द है घड़ी। तो घड़ी कौन सी संज्ञा है? व्यक्ति है, वस्तु है, स्थान है या भाव है? तो जो घड़ी है ना ये वस्तु का नाम है, इसीलिए हम इसे कट करके वस्तु की जगह पे हम लिख देंगे घड़ी इस तरह से। नेक्स्ट देखिए कोलकाता। कोलकाता क्या है? कोलकाता है स्थान का नाम, तो हम यहाँ लिख देंगे कोलकाता इस तरह से। नेक्स्ट देखिए मिठास। मिठास क्या है? मिठास भाव का नाम है, तो हम मिठास को कट करेंगे और मिठास भाव के स्थान पे लिख देंगे। नेक्स्ट देखिए राधा। राधा क्या है? व्यक्ति का नाम हो गया, तो हम व्यक्ति की जगह पे राधा लिखेंगे इस तरह से और इसे कट कर देंगे। नेक्स्ट देखिए राकेश। अगेन राकेश क्या है? व्यक्ति का नाम है, तो हम व्यक्ति के स्थान पे लिख देंगे। नेक्स्ट देखिए पंखा। पंखा क्या है? वस्तु है, तो हम यहाँ लिख देंगे पंखा इस तरह से। उसी तरह से भारत। भारत क्या है? स्थान है, तो हम यहाँ लिख देंगे भारत इस तरह से और इसे कट कर देंगे। नेक्स्ट देखिए चम्मच। चम्मच क्या है? वस्तु है, तो हम यहाँ लिख देंगे चम्मच इस तरह से। नेक्स्ट देखिए जयपुर। जयपुर क्या है? अगेन ये क्या है? एक स्थान का नाम है, तो ये स्थान की जगह पे लिखेंगे और इसे कट कर देंगे। नेक्स्ट देखिए बुढ़ापा। बुढ़ापा क्या है? बुढ़ापा एक भाव है, तो हम यहाँ लिख देंगे बुढ़ापा, इस तरह से। उसी तरह से गांधी जी, गांधी जी क्या है? नाम है व्यक्ति का, तो हम यहाँ लिख देंगे गांधी जी, इस तरह से। उसी तरह से नेक्स्ट देखिए ईर्ष्या, ईर्ष्या क्या है? अगेन ईर्ष्या जो है ईर्ष्या भाव के स्थान पे लिखेंगे इस तरह से। तो इस तरह से आप बच्चों को संज्ञा के शब्द इस तरह से देके और बच्चों को उन्हें सही स्थान पे लिखने के लिए वर्कशीट के थ्रू प्रैक्टिस करा सकते हैं और बहुत ही आसानी से संज्ञा समझा सकते हैं। Here is the next question, वाक्य पढ़ सही संज्ञा शब्द चुने। तो यहाँ पे ना बच्चों को कुछ वाक्य दिए गए हैं, वाक्य पढ़ते हुए बच्चों को उस वाक्य में कौन सा सही संज्ञा शब्द आएगा ना उसे बच्चों को चुनना है। जैसे देखिए पहला यहाँ पे वाक्य है डैश दिन के समय रोशनी देता है, तो यहाँ पे विकल्प दिए हैं सूरज, चांद या बादल। तो यहाँ पे कौन सा संज्ञा शब्द वाक्य के हिसाब से सही है? तो क्या दिन में रोशनी देता है? सूरज। तो सूरज संज्ञा शब्द इस वाक्य के लिए सही है, तो हम सूरज को टिक कर देंगे। नेक्स्ट देखिए, हम पढ़ने के लिए डैश जाते हैं, बाजार, पाठशाला या माल। तो यहाँ पे क्या आंसर होगा? हम पढ़ने के लिए कहाँ जाते हैं? पाठशाला। तो हम पाठशाला वाले विकल्प को टिक करेंगे। उसी से नेक्स्ट देखिए, डैश हमारे कपड़े सिलता है। कौन हमारे कपड़े सिलता है? धोबी, सुनार या दर्जी। तो आंसर क्या होगा? दर्जी संज्ञा शब्द सही है इस वाक्य के हिसाब से, तो हम दर्जी को टिक कर देंगे। नेक्स्ट देखिए, आकाश में डैश छा गए, बादल, फूल, पहाड़। तो आकाश में क्या छा गए? बादल छा गए, तो बादल संज्ञा शब्द सही है। तो इस तरह से ना बच्चों को वाक्य पढ़ते हुए सही संज्ञा शब्द को चुनने के लिए भी बच्चों को पढ़ाया जाता है और सिखाया जाता है। तो आप इस तरह से भी वर्कशीट देके बच्चों की प्रैक्टिस करा सकते हैं। That's all for today's videos friends. I hope कि आपके बच्चों के लिए ये संज्ञा और संज्ञा से रिलेटेड वर्कशीट काफी हेल्पफुल रही होंगी। आप इस तरह से बच्चों को व्याकरण में जरूर समझाएं संज्ञा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो और बच्चों के लिए हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें। चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो या वर्कशीट के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.